और इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है चमपई सोरेन का नाम आगे आ गया है जहारकण में जहारकण के नहीं मुक्ति बोच्चा की विधायक दल ने चमपई सोरेन जो की पुराने विधायक हैं उनका नाम चुना गया है कलपना सोरेन नहीं चमपई सोरेन होंगे मुक्यमंतरी हिमन्त सोरेन जिनकी से रगातार एडी पूछताच कर रही है उनके बारे में ताजा खबर यह है कि वो इस वक्त राजभवन पहुंचे हुए है जा रहा है कि राजभवन राजपाल से मिलें इस्तीफा देने के लिए पहुँचे हैं और मुक्यमंतरी जो नए होंगे उनके नाम पर चमपई सोरेन का नाम आगे आया है क्योंकि कल्पना सोरेन जो कि हिमन सोरेन की पत्नी है उनके नाम को लेकर परिवार में विवाद था हिमन सोरेन की भावी सीता सोरेन जो की विधायक भी है वो नहीं चाहती थी कि कल्पना सोरेन मुक्यमंत्री बने उनी के आपत्ती के बाद अब ये फैसला बदला है जारकरण मुक्ति मोर्शा के तमाम विधायकों ने इनफेक्ट महागडबंदन के तमाम साथियों ने की नए मुक्यमंत्री चमपई सोरेन होगे चमपई सोरेन के बारे में आपको बता दें शिबू सोरेन ने जब आंदोलन छेडा था जारकरण को बिहार से अलग कराने का उस आंदोलन के बड़े चेहरों में चमपई सुरेन का नाम भी बताया जाता है शिबू सुरेन के बहुत करीबी रहे हैं शिबू सुरेन हिमन सुरेन के पिता रहे जारखण के मुक्किमंत्री रहे वही चमपई सुरेन जिनके नाम पर बहुती लो प्रोफाइल नेता हैं अदिवासी नेता है और बेरे ख्याल से ये तस्वीरें आप देख पा रहे हैं नेताओं का जमावड़ा राजभवन के बाहर राची में हो गया है हमारे सयोगी वहाँ है उनसे हम बात करने की कोशिश भी करेंगे ताज़ा अपडेट देंगे मैं आपको ये भी बता दूँ कि धारा 144 राची में लगाएगा है ये खासकर उन जगों पर जैसे मुक्तुमंद्री आवास के बाहर और राजभवन के बाहर उन जगों पर बड़ी संक्या में नेताओं का जमावड़ा हो रहा है नेता एकटे हो रहे हिमन सुरेन से आज दू मिनिट पहले ये खबर आई करीब साथ साड़े साथ घंटे की बूशताथ के बाद कि उनकी गिरिफतारी हो रही है और उसके बाद ये पहली बार ऐसा ये तस्वीर है चमपई सोरेन की जो लोग नहीं पहचानते हैं पहचान लीजे जारखंड के मुक्यमंद्री चमपई सो पुरेन होंगे ऐसी अभी अपचारिक तोर पर पुष्टी हो जाएगी जब राजभवन से इनके नाम की अपचारिक चिठी जारी होगी जेमेम ने इनको अपना नेता चुना है विधायक दलका महागडबंदन के तमाम साथियों ने कॉंगरिस ने आरजडी ने ने इनको स समर्थन लेकर राजभवन के पास गय हुए है